हेलो स्टूडेंट, कॉम्पिटिटिव एग्जाम की मैथमेटिक्स सीरीज़ में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम mathematical operation से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे जो कि विभिन्न कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो देखो आज का पहला क्वेश्चन क्या दिया है। देखो इसमें दिया है यदि प्लस का अर्थ भाग है, ठीक है, तो जहाँ पे प्लस है उसकी जगह पे हमें भाग का यूज़ करना है। तो यहाँ पे देखो प्लस है तो इसकी जगह पे हम भाग कर देंगे, ठीक है। भाग का अर्थ माइनस है, मतलब जहाँ पे भाग होगा वहाँ पे हम माइनस लिख देंगे। माइनस का अर्थ इंटू है तो माइनस की जगह पे इंटू हो जाएगा, और इंटू के इंटू का अर्थ है प्लस, तो जहाँ पे इंटू है इसका मतलब प्लस। अब देखो अगर मुझे ये लिखना है तो इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, यहाँ पे हो जाएगा आठ भागा दो माइनस तीन गुणा चार प्लस छः, ये ऐसे हो जाएगा अब, ठीक है। पहले ऐसे था अब ऐसे हो जाएगा। अब इसको सॉल्व करना है। देखो इसको सॉल्व करने का जो मेथड होता है वो होता है बी बॉड मास का, बॉड मास, ठीक है। जहाँ पे बी का मतलब होगा ब्रैकेट, ओ का मतलब ओ का मतलब होगा ऑफ, ऑफ या इसको कहीं पे का लिखा होता है ना, इसका मतलब होगा का, डी का मतलब डिवीज़न यानी भाग, एम का मतलब मल्टीप्लिकेशन यानी गुणा, ए का मतलब एडिशन यानी जोड़, और एस का मतलब सब्ट्रैक्शन यानी माइनस। अब एक तो तरीका ये है इसको सॉल्व करने का। दूसरा तरीका अगर इसको आपको जल्दी सॉल्व करना है ये वाले क्वेश्चन को, तो आपको ये ध्यान रखना है कि प्लस और माइनस सबसे बाद में, प्लस और माइनस सबसे बाद में यूज़ होंगे, बाकी डिवीज़न मल्टीप्लिकेशन इनको पहले हम कर सकते हैं, ठीक है। तो आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे यहाँ पे देखो क्या है, डिवीज़न है, तो इसको मैं सॉल्व कर सकता हूँ। तो देखो यहाँ पे कितना हो जाएगा ये, यहाँ पे आठ भागा दो है तो इसको आठ बटे दो में लिख सकता हूँ ना, तो इससे ये कैंसिल करेंगे, देखो यहाँ पे हो जाएगा चार, तो ये हो गया चार। अब क्योंकि मैंने बोला था कि माइनस और प्लस सबसे लास्ट में यूज़ होंगे, तो यहाँ पे माइनस है तो इसको माइनस ऐसे ही लिख दो। अब तीन गुणा चार है तो तीन चौको कितना हो जाएगा ये बारह, अब प्लस है तो प्लस छः। अब देखो इसको पहले प्लस करो माइनस करो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अब इसको सॉल्व कर सकते हैं, तो इसमें से ये माइनस करेंगे, यहाँ पे हो जाएगा माइनस एट प्लस सिक्स। अब इसमें से ये माइनस करेंगे तो हमारे पास आएगा माइनस टू, या ऐसे भी कर सकते हैं प्लस प्लस को पहले जोड़ दो तो छः और चार दस माइनस बारह। अब इसमें से ये माइनस करेंगे तो माइनस टू हमारा आंसर आएगा, मतलब डी वाला हमारा आंसर, ठीक है। तो ऐसे इनको सॉल्व करना है। आपको ध्यान क्या रखना है कि बस एडिशन और सब्ट्रैक्शन सबसे लास्ट में यूज़ होंगे। तो देखो पहला क्वेश्चन यहाँ पे कंप्लीट होता है। अब देखो अगला क्वेश्चन क्या दिया है इसमें, देखो इसमें भी हमें दिया है यदि प्लस का अर्थ है गुणा, तो प्लस की जगह पे गुणा ले लेंगे, ठीक है। माइनस की जगह पे भाग लेना है तो यहाँ पे हो जाएगा भाग, ठीक है। इंटू का अर्थ माइनस है तो जहाँ पे इंटू है वहाँ पे माइनस लेंगे, ठीक है। अब भाग का अर्थ है प्लस, तो जहाँ पे भाग है वहाँ पे प्लस ले लेंगे। तो या तो इसको यहीं पे सॉल्व कर दो, या यहाँ पे अगर आपको समझ में नहीं आ रहा तो इसको मैं यहाँ पे लिख देता हूँ nine into eight plus eight भागा फोर माइनस नाइन, ये ऐसे है, ठीक है। मैंने क्या बोला, प्लस और माइनस तो सबसे लास्ट में यूज़ होंगे, तो पहले इनको गुणा कर सकते हैं, तो आठ नंबर ये हो जाएगा बहत्तर, फिर प्लस है तो यहाँ पे प्लस, अब आठ भागा चार है तो इससे ये कैंसिल करेंगे, यहाँ पे होगा दो, तो ये हो जाएगा दो माइनस नौ। अब देखो बहत्तर और चार ये हो जाएगा सेवेंटी फोर माइनस नाइन, तो इसमें से ये माइनस करेंगे ये हो जाएगा सिक्सटी फाइव, ठीक। तो सिक्सटी फाइव मतलब ये वाला हमारा आंसर होगा, ठीक है। तो ये वाला क्वेश्चन भी कंप्लीट हो गया। अब अगला क्वेश्चन देखो इसमें क्या दिया है, इसमें दिया है भाग का मतलब प्लस, तो जहाँ पे भाग है वहाँ पे प्लस हो जाएगा, माइनस का अर्थ है गुणा, तो माइनस की जगह पे हम गुणा ले लेंगे, तो यहाँ पे गुणा हो जाएगा, ठीक है। अब प्लस का अर्थ है भाग, तो जहाँ पे प्लस होगा वहाँ पे हम डिवीज़न का साइन ले लेंगे, और गुणा का अर्थ है माइनस, तो जहाँ पे गुणा है वहाँ पे माइनस ले लेंगे। तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ बीस बीस प्लस बारह माइनस चार भागा आठ गुणा छः। अब मैंने बोला था प्लस और माइनस तो सबसे लास्ट में यूज़ होंगे, ठीक है, तो इनको तो मैं सबसे लास्ट में यूज़ कर सकता हूँ। अब आप यहाँ पे देख रहे होंगे कि साथ में क्या क्या है, देखो यहाँ पे साथ में भाग भी है और गुणा भी है, तो इन दोनों में से पहले क्या यूज़ करेंगे हम, तो पहले हम हमेशा ही भाग करेंगे, ठीक है, क्योंकि बॉडमास में पहले डिवीज़न आता है फिर आता है मल्टीप्लिकेशन। तो ये आपको ध्यान रखना है कि पहले हम भाग करेंगे, अगर दोनों आएंगे, दोनों एक साथ आएंगे, जैसे यहाँ पे दोनों एक साथ आ रहे हैं तो पहले भाग करेंगे उसके बाद गुणा करेंगे हम, ठीक है। तो यहाँ पे इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा, यहाँ पे इसको ऐसे लिख सकता हूँ चार बटे आठ गुणा छः, ये ऐसे हो जाएगा। तो अब इससे ये कैंसिल, तो यहाँ पे बटे में दो, दो से ये कैंसिल, यहाँ पे तीन, तो इस पूरे की वैल्यू आ रही है तीन। तो मतलब बीस प्लस बारह, तो बीस प्लस बारह कितना हो जाएगा बत्तीस, फिर माइनस है तो माइनस और तीन। अब इसको सॉल्व करेंगे तो बत्तीस माइनस तीन मतलब ट्वेंटी नाइन हमारे आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ट्वेंटी नाइन ये वाला हमारा आंसर, ठीक। तो ये वाला क्वेश्चन भी हो गया। अब देखो कभी भी आपको प्लस माइनस इनमें कभी भी अगर कन्फ्यूजन होता है ना, तो बस ये वाला ये वाला फॉर्मूला आपको ध्यान रखना है, आपको याद आ जाएगा कि पहले हमें क्या करना है, ठीक है। तो देखो ये वाला क्वेश्चन भी हो गया। अब कुछ और एग्जाम्पल देख लीजिए। इसमें देखो इसमें दिया है यदि गुणा के स्थान पर माइनस, तो जहाँ पर गुणा है वहाँ पर माइनस ले लेंगे, तो यहाँ पर भी गुणा है यहाँ पर भी माइनस, ठीक है। माइनस का अर्थ भाग, तो देखो माइनस कहीं पे है क्या, माइनस कहीं पे नहीं है तो इसको छोड़ दो। प्लस का अर्थ है गुणा, तो जहाँ पे प्लस होगा वहाँ पे गुणा, ठीक है। और भाग का अर्थ है प्लस, तो भाग का अर्थ है प्लस, तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ सोलह minus eight plus four minus three into nine. अब देखो इसको सॉल्व करेंगे तो इसमें से ये माइनस करेंगे, यहाँ पे हो जाएगा आठ प्लस, अब यहाँ पे फोर है तो इसको ऐसे रहने देंगे क्योंकि यहाँ पे गुणा है तो पहले ही गुणा होगा, तो नौ तिया कितना हो जाएगा ये सत्ताईस, तो माइनस में होगा तो आठ और चार कितना होगा बारह माइनस सत्ताईस, तो सत्ताईस में से बारह माइनस करेंगे कितना होगा, सात में से दो गया पाँच, दो में से एक गया यहाँ पर एक, तो माइनस पंद्रह हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये वाला हमारा आंसर हो गया। अब वैसे ही देखो अगला क्वेश्चन इसमें दिया है यदि गुणा का अर्थ भाग है, ठीक है, तो जहाँ पे गुणा होगा वहाँ पे हम भाग ले लेंगे, आगे माइनस का अर्थ गुणा है तो माइनस का अर्थ गुणा, ठीक है, और भाग का अर्थ प्लस है, भाग का अर्थ प्लस है, ठीक है, और प्लस का अर्थ माइनस है, तो जहाँ पे प्लस है वहाँ पे हम माइनस ले लेंगे। तो देखो कहीं पे है ही नहीं, तो इसमें ये भी दे रखा है कि भाग का अर्थ प्लस है, तो जहाँ पे भाग यहाँ पे भी है तो यहाँ पे भी प्लस ले लेंगे। अब देखो ये इसमें नहीं दे रखा है तो इसको सॉल्व करना पड़ेगा। तो ये ऐसे है three into eighteen plus eleven, ठीक है, और साथ में यहाँ पे भाग दे रखा है तो भाग तेरह प्लस छः हम कर देंगे, ठीक है। अब मैंने क्या बोला था कि इसमें देखो इसमें ब्रैकेट दिख रहा है ना, तो सबसे पहले ये ब्रैकेट वाले को सॉल्व किया जाता है, क्योंकि बॉडमास में क्या आता है, सबसे पहले बी आता है, मतलब सबसे पहले ब्रैकेट वाला सॉल्व होगा। तो ब्रैकेट के अंदर आप देख रहे होंगे गुणा भी है प्लस भी है, तो पहले गुणा सॉल्व होगा तब होता है प्लस सॉल्व। तो ये हो जाएगा अट्ठारह तिया कितना होगा चौवन, तो फिफ्टी फोर प्लस ग्यारह ये आ रहा है, तो फिफ्टी फोर प्लस ग्यारह कितना होगा चार और एक पाँच, पाँच और एक छः, मतलब सिक्सटी फाइव। तो ये टोटल ब्रैकेट के अंदर आ रहा है हमारे पास सिक्सटी फाइव। फिर यहाँ पे भाग है तो भाग, फिर तेरह है तो तेरह, फिर प्लस है तो प्लस और छः। अब उसके बाद क्या यूज होगा, देखो मैंने बोला था कि पहले भाग होगा और प्लस और माइनस सबसे लास्ट में होगा, तो यहाँ पे भाग होगा तो तेरह का भाग करेंगे तो तेरह पंजे पैंसठ, तो यहाँ पे आ रहा है पाँच प्लस छः, तो छः और पाँच कितना होगा ग्यारह, तो ग्यारह मतलब सी वाला हमारा आंसर, ठीक है। तो देखो ये वाला क्वेश्चन भी कंप्लीट हो गया। अब अगला क्वेश्चन देखो इसमें क्या दिया है। देखो इसमें भी हमें यही करना है कि यदि प्लस का अर्थ भाग है तो इनमें से हमें ये चेक करना है कि कौन सा हमारी समीकरण को सत्य, मतलब कौन सा समीकरण सत्य है, मतलब लेफ्ट हैंड साइड की वैल्यू किसमें राइट हैंड साइड के बराबर आती है। तो एक एक करके हमें सारे ट्राई करने पड़ेंगे। तो जैसे पहला अगर मैं यहाँ पे ट्राई करता हूँ तो यहाँ पे दे रखा है कि प्लस के स्थान पर हमें भाग लेना है, तो जहाँ पे प्लस होगा वहाँ पे हम भाग ले लेंगे, ठीक है। गुणा के स्थान पे प्लस लेना है तो गुणा के स्थान पे प्लस ले लिया, ठीक है। माइनस का अर्थ है गुणा, तो माइनस का अर्थ यहाँ पे गुणा हो जाएगा, ठीक है। और भाग का अर्थ है माइनस, तो भाग की जगह पे हम माइनस ले लेंगे तो नीचे। अब देखो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ क्या, छत्तीस भागा छः गुणा तीन प्लस पाँच माइनस तीन। अब देखो आप यहाँ पे देख रहे होंगे कि इसमें भाग और गुणा दोनों साथ में आ रहे हैं, तो मैंने क्या बोला था, अगर भाग और गुणा दोनों साथ में आएंगे तो पहले भाग को करेंगे, तो इसका भाग करेंगे तो यहाँ से ये कैंसिल हो जाएगा, तो इसको छः ले लेंगे, तो छः अब गुणा तीन, तो छः तीन ये हो जाएगा अट्ठारह प्लस पाँच माइनस तीन। अब इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, या इसको सॉल्व कर दो तो पाँच में से तीन गया दो और अट्ठारह दो कितना होगा बीस। अब देखो लेफ्ट हैंड साइड में बीस आ रहा है और राइट हैंड साइड में भी बीस आ रहा है, इसका मतलब पहला वाला ही हमारा आंसर होगा। अब देखो पहले वाला अगर बराबर नहीं होता तो फिर दूसरा वाला, तीसरा वाला, चौथा वाला, एक एक करके हमें इसमें सारे ट्राई करने पड़ते, हमारे पास और दूसरा कोई ऑप्शन नहीं है, ठीक है। तो पहला आंसर आ रहा है तो ए वाला हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक।
अब देखो इसमें अगला क्वेश्चन क्या दिया है, देखो ए वाला हमारा आंसर हो गया। तो देखो अगला क्वेश्चन इसमें दे रखा है कि यदि ए का अर्थ है प्लस, तो जहाँ पे ए है उसका मतलब प्लस है, तो यहाँ पे हम प्लस ले लेंगे, ठीक है। फिर बी का अर्थ है माइनस, तो बी का अर्थ माइनस, ठीक है। सी का अर्थ इंटू, तो सी का अर्थ इंटू, ठीक है। और डी का अर्थ भाग है, तो डी का अर्थ भाग मतलब यहाँ पे भाग हो जाएगा। तो ये वैल्यू हमें निकालनी है, तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ कि अट्ठारह इंटू चौदह प्लस छः माइनस सोलह भागा चार, ठीक है। तो पहले आप देख रहे होंगे कि इसको सॉल्व करेंगे तो चौदह गुणा अट्ठारह करेंगे तो कितना हो जाएगा ये, चौदह दशमलव एक सौ चालीस होता है। तो एक सौ चालीस में से अट्ठाईस अगर मैं माइनस करता हूँ तो चौदह अट्ठा एक सौ बारह होता है, मतलब यहाँ पे दो हो जाएगा। फिर ग्यारह से इस पर बचेगा तो चौदह कम चौदह और ग्यारह कितना होगा चार और एक पाँच, एक और एक दो, तो पच्चीस मतलब दो सौ बावन ही हो रहा है, ठीक है। फिर प्लस सिक्स और माइनस में इसका भाग करेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा चार, तो ये चार हो गया, इसमें से ये माइनस कर दो यहाँ पे दो, तो दो सौ बावन प्लस दो ये हो जाएगा दो सौ चौवन के बराबर, मतलब सी वाला हमारा आंसर होगा, ठीक है। तो देखो ऐसे इनको सॉल्व करना है। तो ये वाला क्वेश्चन भी हो गया। अब देखो लास्ट क्वेश्चन इसमें ये दे रखा है, यदि ए का अर्थ है माइनस तो ए की जगह पर माइनस ले लो, बी का अर्थ है भाग तो बी की जगह पे भाग ले लो, ठीक है। सी का अर्थ है प्लस, सी की जगह पे प्लस ले लो, डी का अर्थ है इंटू, तो डी का अर्थ है इंटू, ठीक है। अब इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा पंद्रह भागा तीन प्लस चौबीस माइनस बारह गुणा दो। अब इसको सॉल्व करेंगे तो देखो इससे ये कैंसिल, तो यहाँ पे होगा पाँच और प्लस में ट्वेंटी फोर माइनस बारह गुणा दो ये हो जाएगा ट्वेंटी फोर, तो इससे ये कैंसिल तो पाँच हमारा आंसर होगा, ठीक है। तो पाँच मतलब बी वाला आंसर होगा, ठीक। तो आई होप कि ये सारी चीज़ें आपके समझ में आई होंगी। अब देखो इसमें अगर आपको कहीं पर भी कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। बाकी अगर आपको इनमें कहीं कहीं पर भी कंफ्यूजन होता है कि पहले हम भाग करेंगे या प्लस करेंगे या माइनस करेंगे या इंटू करेंगे, अगर कहीं पर भी थोड़ा सा भी कंफ्यूज होता है ना, तो स्टार्टिंग में इस फॉर्मूले का यूज़ करो, बॉडमास, ठीक है। तो बी का मतलब होगा जहाँ पे ब्रैकेट होगा सबसे पहले उसको सॉल्व करेंगे। उसके बाद अ का मतलब जहाँ पे का दिया होगा ना कि पाँच का तीन परसेंट ऐसे दिया होता है ना, तो उसके बाद का का जो मतलब है वो सॉल्व होता है। उसके बाद ये सारे सॉल्व हो गए, मतलब अब ब्रैकेट भी नहीं है, का भी नहीं है, तो उसके बाद डिवीजन, कहीं पे अगर भाग है तो वो सॉल्व होगा। अब क्वेश्चन में भाग भी नहीं है तो उसके बाद मल्टीप्लाई अगर है तो वो सॉल्व होगा, मल्टीप्लाई भी नहीं है तो एडिशन जो है वो सॉल्व होगा, और एडिशन भी नहीं है तो लास्ट में सब्ट्रैक्शन, ठीक है। या ऐसे समझ सकते हैं, देखो ये दोनों साथ में यूज होते हैं, इन दोनों को साथ में यूज़ कर सकते हैं, ठीक। तो ऐसे आपको क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं आपसे एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।